हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to job university. मैं हूं प्रकाश। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एसबीआई में क्लर्क के प्रमोशन की क्या पॉलिसी होती है, फर्स्ट प्रमोशन होने में कितना समय लग जाता है। बहुत सारे कैंडिडेट्स का सवाल रहता है कि अगर हम अपने होम स्टेट में ही लाइफ टाइम रहना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा, और क्या एसबीआई में प्रमोशन लेना कंपलसरी है। तो सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखना, आपके जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे सबका आंसर आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर देना, ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। एसबीआई में क्लर्क के पोस्ट में ज्वाइन करने के बाद प्रमोशन से रिलेटेड आपके पास तीन ऑप्शन होता है। या तो आप लाइफ टाइम प्रमोशन मत लो, दूसरा ऑप्शन है अगर आप जल्दी प्रमोशन लेना चाहते हो, और तीसरा ऑप्शन है अगर आप प्रमोशन लेना चाहते हो लेकिन आप जल्दी प्रमोशन नहीं लेना चाहते हो, आप पाँच साल या छः साल सात साल डिले करके प्रमोशन लेना चाहते हो। तो हर ऑप्शन के बारे में डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है कि अगर आप लाइफ टाइम प्रमोशंस नहीं लेना चाहते हो। देखिए एसबीआई में क्लेरिकल पोस्ट में वर्कलोड वर्क प्रेशर काफ़ी कम रहता है, जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कम रहती है, ड्यूटी आवर्स भी कम होती है एज कंपेयर टू ऑफिसर। अगर बात करें सैलरी की तो हर साल इंक्रीमेंट होता ही रहता है सैलरी में। एक और बेनिफिट जो आपको मिलता है वो है आपके इंटर स्टेट या इंटर सर्कल ट्रांसफर नहीं होते हैं। यानी कि अगर आपकी होम स्टेट में पोस्टिंग है तो लाइफ टाइम अगर आप प्रमोशन नहीं लेते हो तो आप होम अपने होम स्टेट में ही रह सकते हो। और यही कारण है कि बहुत सारे एम्प्लॉयज़ जो एसबीआई में ज्वाइन करते हैं क्लेरिकल पोस्ट में, वो लोग प्रमोशंस नहीं लेते हैं। और अगर आप फर्दर प्रिपरेशन वगैरह करना चाहते हो यूपीएससी के लिए या फिर आरबीआई के लिए, तो आपके पास ये ऑप्शन रहता है कि आप प्रमोशंस को डिले कर सकते हो एंड अपनी पढ़ाई वगैरह प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हो। तो क्या यहाँ आपकी डेजिग्नेशन सेम रहती है? देखिए जब आप ज्वाइन करोगे तो आप एज जूनियर एसोसिएट ज्वाइन करते हो, उसके बाद आपकी डेजिग्नेशन चेंज होती है, आप एसोसिएट बनते हो, देन सीनियर एसोसिएट बनते हो, तो डेजिग्नेशन चेंज होती है, लेकिन आपकी पोस्ट क्लर्क की रहती है, क्लेरिकल पोस्ट ही रहती है। अब बात करते हैं कि अगर आप क्लर्क के पोस्ट से प्रमोशन लेना चाहते हो तो क्लर्क के पोस्ट से आप प्रमोशन, आपकी प्रमोशन होगी तो आप ऑफिसर बनोगे। दो ऑप्शंस रहते हैं, या तो आप टीओ के थ्रू ले सकते हो यानी कि ट्रेनिंग ऑफिसर आप बन सकते हो। दूसरा ऑप्शन आपके पास रहता है कि आप J M G S scale one यानी कि junior management grade scale one की जो एग्जाम होती है वो आप डायरेक्टली दे सकते हो। चलिए अब बात करते हैं प्रमोशंस में कितना समय लगता है, यानी कि क्लर्क के पोस्ट से ऑफिसर बनने में कितना समय लगेगा। तो अगर आपने क्लेरिकल पोस्ट में थ्री इयर्स कंप्लीट कर लिया है और आप J I B and C I C I B exam को क्लियर कर लेते हो तो आप टी ओ एग्जाम के लिए एलिजिबल हो जाते हो। अब J I B and C I B exam क्या होता है, तो इसके रिगार्डिंग मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है जिसमें मैंने बताया हुआ है कि J I B and C I B exam से सैलरी में क्या इंक्रीमेंट होती है एंड प्रमोशंस वगैरह में क्या फ़ायदा होता है। तो उसके रिगार्डिंग जो वीडियो उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां जाके देख लेना, उसमें मैंने डिटेल में सारी चीज़ें समझाई है। अब बात करते हैं कि अगर आप जे आई बी या सी आई बी एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाते हो तो उस केस में क्या चीज़ होती है।
तो देखिए, अगर आपने JAIIB एग्जाम क्लियर कर लिया, एटलीस्ट JAIIB एग्जाम क्लियर कर लिया, क्योंकि JAIIB एग्जाम देने के बाद ही आपको CAIIB एग्जाम देने का मौका मिलता है। तो अगर आपने एटलीस्ट JAIIB एग्जाम क्लियर कर लिया है एंड आप एज क्लर्क फोर इयर्स वर्क कर लेते हो, तो उसके बाद आप टीओ एग्जाम दे सकते हो। JAIIB एग्जाम देने के बाद ही आप CAIIB एग्जाम दे सकते हो। तो अगर आप सपोज कि केवल JAIIB एग्जाम ही क्लियर कर पाते हो, CAIIB नहीं क्लियर कर पाते हो, तो उस केस में आपके मिनिमम फोर इयर्स होने चाहिए क्लेरिकल पोस्ट में, तो आप टीओ की एग्जाम दे सकते हो, एलिजिबल हो जाते हो। टीओ क्या होता है? टीओ होती है ट्रेनिंग ऑफिसर की पोस्ट। ये सिमिलर होती है एसबीआई में जो प्रोबेशनरी ऑफिसर की पोस्ट होती है उसके जैसी, यानी कि यहाँ भी आपको टीओ के पोस्ट में ही आपको वन ईयर्स का वन ईयर का प्रोबेशन पीरियड सर्व करना होता है एंड उसके बाद आप असिस्टेंट मैनेजर बन जाते हो। तो एसबीआई में, SBI PO में जैसे प्रमोशंस होते हैं असिस्टेंट मैनेजर के बाद फिर डिप्टी मैनेजर आप बनते हो, मैनेजर बनते हो, देन चीफ मैनेजर बनते हो, देन एजीएम बनते हो, डीजीएम बनते हो एंड देन मैनेजर बनते हो। तो यही जो हायरार्की रहती है वही यहाँ सेम फॉलो होगी, यानी कि टीओ के बाद आप असिस्टेंट मैनेजर बनोगे एंड देन अगेन वैसे प्रमोशंस आपके होते हैं। अब सपोज अगर आप टीओ के एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाते हो या फिर आप JAIIB एग्जाम को ही क्लियर नहीं कर पाते हो, तो आपके पास क्या ऑप्शन रहता है? तो इसमें अगर आपने फाइव इयर्स कंप्लीट कर लिया है क्लेरिकल पोस्ट में, तो आप JMGS स्केल वन एग्जाम को देने के लिए एलिजिबल हो जाते हो। JMGS स्केल वन एग्जाम हो गया, ये सिमिलर हो जाता है टीओ के जैसा, यानी लेकिन ये टीओ की जो एग्जाम होती है उससे थोड़ा ईजी होता है। तो आप डायरेक्टली JMGS स्केल वन ऑफिसर बन जाओगे, यानी कि जो पीओ की पोस्ट रहती है उस पोस्ट पे आप पहुंच जाओगे। उसके बाद अगेन जैसे प्रमोशंस होते हैं पीओ के पोस्ट में, यानी कि आप असिस्टेंट मैनेजर बनोगे, देन आप डिप्टी मैनेजर बनते हो, मैनेजर बनते हो, तो वही प्रमोशन की हायरार्की यहाँ पे चलती है। यानी अगर आप SBI Clerk के पोस्ट में ज्वाइन करते हो और जो JAIIB, CAIIB एग्जाम्स वगैरह आप दे देते हो, क्लियर कर लेते हो, तो थ्री इयर्स के बाद आपको टीए टीओ एग्जाम देने का मौका मिलता है, ट्रेनिंग ऑफिसर के एग्जाम को देने का मौका मिलता है। उसे आप क्लियर अगर आप कर लेते हो तो आप तीन साल में ही SBI Clerk से डायरेक्टली आप ऑफिसर बन जाओगे, यानी कि ट्रेनिंग ऑफिसर बन जाओगे। और उसके बाद आपको पता है कि क्लर्क के पोस्ट में जो सैलरी रहती है, सैलरी तो चलो ठीक ठाक मिलती है, लेकिन बाकी जो पर्क्स एंड फैसिलिटीज़ वगैरह मिलती है, जो अलाउंसेज वगैरह मिलते हैं, वो काफ़ी कम होते हैं। लेकिन वहीं अगर आप ऑफिसर ग्रेड की बात करो तो बहुत सारी फैसिलिटीज़ एक्स्ट्रा मिलती है आपको, बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, अलाउंसेज काफ़ी मिलते हैं। अब अगर बात करें कि SBI Clerk के पोस्ट में ज्वाइन करने के बाद आप मैक्सिमम किस लेवल तक जा सकते हो, किस स्केल तक पहुंच सकते हो, तो अगर आप एसबीआई में कम एज में ज्वाइन कर लेते हो एंड टाइमली प्रमोशंस लेते हो, यानी कि जो एग्जाम वगैरह देते हो वो आप क्लियर करते हो, सारे एग्जाम्स देते हो, आपकी टाइमली प्रमोशंस होती है, तो आप मैक्सिमम स्केल थ्री, स्केल फोर या इवन स्केल फाइव तक जा सकते हो। यानी कि अगर मैं बात करूं प्रमोशंस की, तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन रहता है, ये कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप प्रमोशन नहीं लेना चाहते हो तो आपके पास ऑप्शन, आप प्रमोशन नहीं ले सकते हो, लाइफ टाइम आप अपने होम स्टेट में रह सकते हो। अगर आप प्रमोशंस लेना चाहते हो, जल्दी लेना चाहते हो, तो फिर ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा, आपको लगातार एग्जाम्स वगैरह क्लियर करने होंगे और आपकी प्रमोशन जल्दी जल्दी होगी। आपके पास ये भी ऑप्शन रहता है कि अगर आप प्रमोशंस को, अपनी प्रमोशन को डिले करना चाहते हो, आप पाँच साल बाद, सात साल बाद, आठ साल बाद भी प्रमोशन लेना चाहते हो, तो ये भी ऑप्शन आपके पास है। यानी कि हर तरह की ऑप्शन आपको एसबीआई देती है।
तो अभी कुछ दिन में नोटिफिकेशन भी आने वाली है एसबीआई क्लर्क के लिए, तो मुझे उम्मीद है कि आप प्रिपरेशन कर रहे हो, अच्छे से प्रिपरेशन करना एंड टारगेट रखो कि इसी साल सिलेक्शन लेना है। All the best.